Hi everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel. आज बच गई थी रात की दाल, जो कि थी लौकी और चने की दाल। तो इससे मैं बहुत ही टेस्टी और यमी नाश्ता आपको बताऊंगी, दो तरीके से बनाऊंगी। तो पहला जो तरीका है वो मैं आपको बता देती हूँ। ये बनाऊंगी मैं चीला। तो मैंने मिक्सर ग्राइंडर में यहाँ पे दाल ले ली है। जितना भी आपको चीला बनाना है उतनी आप दाल ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक बड़ी कटोरी के बराबर ली है दाल और उतना ही मैंने यहाँ पे बेसन यूज़ किया है। बेसन आप थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हो, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसको ग्राइंड करा है मैंने सबसे पहले दाल को, तो ये बन गया एक फ़ाइन पेस्ट। अब इसके अंदर ऐड कर दूँगी मैं यहाँ पे बेसन। बेसन वैसे तो मैंने जितनी दाल ली थी उससे थोड़ा सा कम मैंने यहाँ पे बेसन लिया था। आप चाहे तो थोड़ा और कम भी ले सकते हैं या ज़्यादा, जैसा आपको पसंद हो। और आप देख सकते हो इसी में मैंने घुमा दिया था मिक्सी में एक दो बार, तो ये एक फ़ाइन सा पेस्ट बन गया है। तो इसको एक ट्रांसफ़र कर लूँगी एक बर्तन में। और कंसिस्टेंसी आप देखो थोड़ी गाढ़ी लग रही है मुझे तो यहाँ पे। अगर आपको थोड़ा मोटा चीला खाना पसंद है तो आप ऐसे भी इसको यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लें। जैसे कि मैंने यहाँ पे थोड़ा बहुत पानी ऐड कर लिया है, आप देख सकते हो ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा पानी डाला है, दो तीन चम्मच के बराबर। बहुत ज़्यादा नहीं डालूंगी, नहीं तो क्या होगा बहुत पतला होने की वजह से वो उठेगा नहीं। और मेरे साथ यही हुआ था क्योंकि मैंने बेसन थोड़ा कम ही डाला था तो उसकी वजह से सॉफ्ट हो गया था। और एक साइड में मैं सब्ज़ी काट लूँगी यहाँ पे, जो भी आपकी फेवरेट सब्ज़ी है वो आप काट सकते हैं। इस टाइम मेरे पास खाली शिमला मिर्च था घर पे, तो मैंने वही काटा है। आधा शिमला मिर्च मैंने ले लिया है और मैं इसको बारीक काटूँ या फिर चॉप कर लूँ, दोनों एक ही बात है। तो मैंने चॉपर में मिर्ची डाली और शिमला मिर्च डाला और चॉप कर दिया, तो एकदम फ़ाइन चॉपिंग हो चुकी है इसके अंदर। आप चाहे तो चाकू से भी काट सकते हैं, बड़ा बड़ा छोटा छोटा जैसा आपको पसंद है चीले में खाना वैसा काट लें। और बच्चों ने खाना था साथ में चीला, इसलिए मैंने थोड़ा बारीक ही कट किया है इसको। और इसमें डाल देंगे हम बेसन के घोल में, दाल से जो हमने बनाया था घोल, उसी में ऐड कर देंगे। अभी बाकी है एक और चीज़ यहाँ पे जो कि ऊपर से लगाई जाएगी, वो है प्याज। उसको मैं एक साइड में बारीक कट कर लूँगी और इसमें ऐड कर दूँगी थोड़े से मसाले। ऑलरेडी इसमें दाल में सारे मसाले थे, बट फिर भी थोड़ा थोड़ा मैंने यहाँ पे जैसे कि लाल मिर्च थोड़ी सी और थोड़ा धनिया पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक भी ऐड कर दिया है। और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कंसिस्टेंसी मुझे एकदम परफेक्ट लग रही है। और यहाँ पे मैंने रेडी कर दिया है प्याज छोटा छोटा कटा हुआ। एक नॉन स्टिक पैन लिया है मैंने, उस पर लगा लेंगे देसी घी। देसी घी से बहुत अच्छे बनते हैं चीले हो या पराठे। तो यहाँ पे बैटर को जो है ना हल्के हाथों से ऐसे फैला लेंगे, लेकिन आपको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। तेज़ गैस पे आपको नहीं करना है, नहीं तो चीला जल जाएगा और पकेगा नहीं। एकदम फ्लेम को लो कर देंगे और ऐसे ही छोड़ देंगे इसको। दो मिनट लगेंगे एक साइड पकने में। और ऊपर से मैंने यहाँ प्याज डाला है और थोड़ा सा देसी घी डाल के छोड़ दिया था।
अभी पक तो चुका है लेकिन ये ना पूरा उठ नहीं रहा है, काफ़ी सॉफ्ट है। तो देखो आप, मैंने पलटा दिया तो चारों तरफ से पक चुका है ये। अब नीचे वाली साइड से भी हम ऐसे ही एक डेढ़ मिनट के लिए पका लेंगे और थोड़ा सा ना स्पैचुला जो है ना उसकी हेल्प से मैं दबा लूँगी ताकि अच्छे से सिक जाए। तो आप देख सकते हो ये कितना अच्छा सिका है। ये ना बेसन के चीले से काफ़ी अच्छा लगता है खाने में, क्योंकि इसमें दाल मिक्स है और हमारी जो रात की Bachi hui daal थी वो भी यूज़ हो गई है यहाँ पे, तो दोनों ही काम हो गए हैं, टेस्ट भी दुगना हो गया है यहाँ पे। आप एक बार ऐसे ट्राई करना, आपको बहुत अच्छा लगेगा खा के। आप चाहे तो इसको दही के साथ खा सकते हैं या फिर जो भी केचप वगैरह चटनी जो भी आपको पसंद है। तो रेडी है हमारा नाश्ता। अब मैं बताऊंगी आपको दूसरा तरीका यहाँ पे यूज़ करने का दाल को। वो नॉर्मली सबको पता होता है, हर घर में ही दाल के पराठे बनते हैं। तो यहाँ पे मैंने आटा लिया और जितनी दाल है उतना आटा ले लेना है, या फिर जितनी दाल आपको यूज़ करनी है उतना आटा ले लीजिए और उसमें थोड़े से मसाले जो आपको ऐड करने हैं वो कर दीजिए। मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक्स डाला है क्योंकि और चीज़ें मुझे यहाँ पे डालने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं लगी, दाल में सभी कुछ डला हुआ था। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे नमक भी बढ़ा दिया था हल्का सा। तो अच्छे से मैंने आटा गूंद लिया है और काफ़ी सॉफ्ट डो लगता है इसका, क्योंकि ये देसी घी से बनी हुई दाल है। तो पराठे बना लेंगे सिंपली जैसे बनाते हैं नॉर्मल पराठे। मैं गोल बनाती हूँ ये वाले पराठे, तो मैं गोल बनाऊँगी और सभी पराठे बना के एक साइड रख लूँगी। और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। वैसे अगर सिंपल दाल रहती है, जैसे कि इसमें तो लौकी थी, लौकी वाली दाल थी, तो मैंने इसमें ज़्यादा कुछ मिक्स नहीं किया। अदरवाइज़ मैं इसमें प्याज, हरी मिर्ची ये सब काट के बनाती हूँ। तो आज मैंने सिर्फ चिली फ्लेक्स डाला है और ये पराठे मैंने गोल शेप में यहाँ पे बनाए हैं और देसी घी से इसको सेक लिया है। तो गर्मा गर्म सब्जी के साथ इसको सर्व कीजिए, खाइए और बना के ज़रूर ट्राई करना आप। चीला वाली रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी और मुझे कमेंट्स में बताना कैसी लगी। और आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.